Hello CA foundation student, examination आ गई और कई चीजें भी दिमाग में आ रही होंगी कि पेपर अच्छा जाएगा नहीं जाएगा, क्या हमको वहां पे याद आएगा कि नहीं आएगा। ट्रस्ट में आपको सारी चीजें याद आएंगी जो आपने पढ़ रखी हो। और मुझे तीन चीजें आप लोगों से बात करना है कल के पेपर के बारे में, वो हम लोग अभी यहाँ पे बहुत कम समय पे मैं आपसे डिस्कस करूंगा। और सबसे पहली चीज है आपकी the best use of 15 minutes. आपने 15 मिनट को बेस्ट यूज करना चाहिए कि आपने उस 15 मिनट में आपको पूरा पेपर तो ऑब्वियसली हम नहीं पढ़ सकते, लेकिन ऊपर ऊपर आपने देखना है कि आपको उस वक्त ये डिसाइड करना है कि कौन से क्वेश्चन को हमको नहीं करना है। तो सपोज किसी ने सोचा नहीं यार पार्टनरशिप नहीं करना, और आपने क्वेश्चन देख के लगा कि नहीं सबसे डिफिकल्ट आपको अगर कोई क्वेश्चन लग रहा है पूरे पेपर तो पार्टनरशिप लग रहा है, उसको नहीं करना। इसका मतलब बचे हुए क्वेश्चन अपने को करना रहेगा। और आपने ये देख लेना कि कौन सा ऑर्डर आपका रहेगा, किस ऑर्डर में, what does it mean कि ऑर्डर कौन सा रहेगा। ये हमारे दिमाग में जैसे कौन से क्वेश्चन को सबसे पहले करना है। पहली चीज, ये जरूरी नहीं होता कि जिस फ्लो में क्वेश्चन पूछा गया है उसी फ्लो में आप लोग आंसर दें। I mean to say question paper का क्वेश्चन नंबर 1 जरूरी नहीं कि आप सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 ही करें, ये आपके ऊपर है। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जिस क्वेश्चन में आपको लगता है कि आप सबसे स्ट्रांग हो, सबसे अच्छे से आ रहा है आपको, सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट हो, उस क्वेश्चन से आप शुरू करना चाहिए पेपर। और उसके बाद फिर आपको लगता है कि नहीं उसके बाद ये वाला क्वेश्चन तो जो ज्यादा अच्छे से, I mean to से आप ऑर्डर दो, जो सबसे अच्छे से आता है वो सबसे पहले, उससे कम थोड़ा आता है, फिर उसको सेकंड थर्ड, इस कैटेगरी में आपको करना रहेगा। और ये हो सकता है सीए के एग्जामिनेशन दे रहे हो, ये हो सकता है कि ऐसा नहीं होगा कि 100% जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो स्मूथली आपने कर लिया। बहुत ही रेयर होता है कि हाँ 100% मार्क्स का पेपर था और हमने स्मूथली बहुत जल्दी जल्दी कर लिया। I hope आपके साथ हो जाए, लेकिन हो सकता है कि पेपर चैलेंजिंग आए, और वो जरूरी नहीं अकाउंट्स का पेपर हो बच्चों, वो कोई भी आपका पेपर चारों पेपर में से कोई बहुत चैलेंजिंग आ सकता है। ट्रस्ट मी, इंस्टीट्यूट चाहती है उस पेपर में मैक्सिमम लोगों को बाहर कर दे, वो परसेंटेज you know it, मगर आपको पता क्या क्या रिजल्ट है। लेकिन इंस्टीट्यूट ऐसे पेपर में ही चाहती है कि कोई पेपर आपको बहुत चैलेंजिंग दे देगी और मैक्सिमम लोगों को वहीं पे बाहर कर देती। लेकिन उस पेपर में आपने घबरा नहीं, हो सकता है वो अकाउंट्स हो, हो सकता है कल वो चैलेंजिंग पेपर हो या कोई और आपका चैलेंजिंग पेपर हो। आपने ये देखना उस वक्त कि कौन सा क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है, वहां से आपने शुरू करना। एक क्वेश्चन करोगे आपका कॉन्फिडेंस खुद ब खुद बूस्ट हो जाएगा। फिर आपने तो आपको लगा नहीं ये क्वेश्चन भी हो जाएगा, तो फिर आपने वो क्वेश्चन करना चाहिए। तो चारों पेपर में एक पेपर जरूर ऐसा आएगा जो डिफिकल्ट होगा, वो कोई भी पेपर हो सकता है, वो कोई भी पेपर हो सकता है, लेकिन उस पेपर में घबराना नहीं। उस पेपर में आपने ये सोचना एग्जाम हॉल में कि कौन सा क्वेश्चन हम लोग अच्छे से आता है, उससे शुरू करना और एक एक क्वेश्चन करते जाना। जैसे आप 50-60 मार्क्स का पेपर कर लोगे, आपका कॉन्फिडेंस खुद ब खुद बूस्ट हो जाता है एग्जामिनेशन में। और इवन दो आगे डिफिकल्ट क्वेश्चन भी रहे तो आप उसको कर लेते जब आप कॉन्फिडेंस रहता है। और कुछ चीजें ख्याल रखनी, उसमें से एक चीज ये भी, कभी भी अगर कोई 20 मार्क्स का क्वेश्चन आपको आता है तो उस 20 मार्क्स सिंगल क्वेश्चन अगर कोई 20 मार्क्स का है, उस क्वेश्चन से कभी भी शुरुआत नहीं करना। वो क्वेश्चन एक जाल है जिसमें आप फंस जाओगे। आप वो 20 मार्क्स का क्वेश्चन शुरू जरूर करोगे, उसमें टाइम लगेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि क्वेश्चन करना ही नहीं, मैं कह रहा हूं कि सबसे पहले उस क्वेश्चन को नहीं करना, क्योंकि वो टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस होते हैं। तो आप ऐसे क्वेश्चन करना जो छोटे-छोटे क्वेश्चंस है जिसमें आपको कॉन्फिडेंस है कि अच्छे से कर लेंगे, वहां से आप शुरू करो। और जैसे 40 मार्क्स 50 मार्क्स का पेपर हो, हो जाएगा आपका, तो उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है आपका। और आपने कोशिश करना कि शुरुआत के वन एंड हाफ आवर में अराउंड 60 मार्क्स के पेपर को कवर करने की कोशिश करना, क्योंकि आखिरी में आप उन क्वेश्चंस को उठाने वाले हो जो लेंदी क्वेश्चंस है, थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस होते हैं। तो आपने ये ट्राई करना कि शुरुआत के वन एंड हाफ आवर में आप अराउंड 60 मार्क्स का पेपर कवर करेंगे और उसके बाद आपने रिमेनिंग क्वेश्चन, तो नॉट नेसेसरी कि 1 आवर 30 मिनट्स में वन एंड हाफ आवर हो ही जाएगा, पांच, पांच दस मिनट आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आपने कोशिश ये करना ताकि आप पूरा पेपर कर पाओ। कई बार ये होता है कि स्टूडेंट पूरा पेपर कर नहीं पाते। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट, कल जब पेपर होगा, जैसा भी पेपर जाए, मैं ये उम्मीद करता हूं कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाए, लेकिन कैसा भी पेपर जाए उस पेपर को आपने अपने बैग में रख लेना और उसके बाद किसी से डिस्कस नहीं करना, क्योंकि जिससे आप डिस्कस करोगे फ्रेंड से, हो सकता है उसने भी गलत करा हो, हो सकता है आपने सही करो उसने गलत करो, तो उसने बोला उसने तो वो क्या फिर घबरा जाए। किसी से डिस्कस नहीं करना। आपका कल पेपर हुआ, उस पेपर को उठा के अपने बैग में रखे, सीधा जब पूरे एग्जामिनेशन खत्म हो जाए उसके बाद भले आप देखना उसको। Okay, so once again all the best आपके एग्जामिनेशन के लिए। आई होप आप इस CA Foundation के आप पेपर आपके बहुत अच्छे जाए, आप अच्छे से क्लियर होए और सीए इंटरमीडिएट में मैं आपसे मिलूं। Once again all the best to all of you, take care, bye bye.